24 के चुनाव में कॉंग्रेस के लिए भी इस देश की जनता ने जनादेश दिया है और इस देश की जनादेश है कि आप महीं बैठिये विपक्जमाई बैठो और तरक खतम हो जाए तो चीटते रहो चिलाते रहो आधनियत सभापती जी कॉंग्रेस के इतिहास का ये पहला मोका है जब लगा तार तीन बार लगा तार तीन बार कॉंग्रेस सोका आंकड़ा पार नहीं कर पाई है कॉंग्रेस के इतिहास में ये तीसरी सबसे बड़ी हार है तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन है अच्छा होता कॉंग्रेस अपनी हार्ट स्विकार करती जनता जनार्दन के आदेश को सरांखों पर चड़ाती लेकिन ये तो कुछ शिर्शासन करने में लगे हुए है और कॉंग्रेस और उसकी इकोसिस्टेम दिन रात बिजली जला करके हिंदुस्तान के नागरिकों के मन में ये प्रस्थापित करने की कोशिस कर रहे हैं कि उन्होंने हमें हरा दिया है आदेन ये सवाप रतीजी ऐसा क्यों हो रहा है मैं जरा अपने सामान जीवन के अनुगों से बताता हूँ कोई छोटा बच्चा साइकल लेके निकला है और अगर वो बच्चा गेर जाता है साइकल से लुड़क जाता है रोने लगता है तो कोई बड़ा व्यक्ति आकर के उसके पाथ पहुंच जाता है और उसको कहता है देखो चीटी मर गई देखो चीडिया उड़ गई अरे देखो तुम तो बहुत बढ़िया साइकल चलाते हो अरे तुम तो गिरे नहीं हो ऐसा करके उसका जराब मदभ ठीट करने के लिए प्रयास करते है उसका धान भटका करके उस बच्चे का मन बहला देते हैं तो आजकल बच्चे का मन बहला देखा काब चल रहा है और कॉंग्रेस का कॉंग्रेस के लोग और उनका एकोसिस्टिम आजकल यह मन बहला देका काब कर रहा है आजनिय सभापती जी 1984 उस चुनाओ को याद दिजिए उसके बाद इस देश में दस लोग सभा के चुनाओ हुए है 84 के बाद तरह 99 निन्ना नबे के टिप्कर में पसे रहे हैं कर दो येपोग सुखा लुटान के बादिति अड़न भी आए कर दोगी जी ठीज़ना शुटान को ये खोपम बाद्रीज को येपोग येपोगा करदेए झाल शुटान को येपोगू